मैं कभी
जी आइए।
good evening sir.
Good evening, बैठिए। आप संदीप हैं।
Yes sir.
संदीप, मैं देख पा रहा हूँ कि आप मूलतः मध्य प्रदेश से हैं, दमोह से।
Yes sir.
और ये भी कि आपकी जो पढ़ाई है वह है मध्य प्रदेश से ही हुई है स्कूल की, और कॉलेज के लिए आप ग्रेजुएशन आपने किया है 2017 में दिल्ली यूनिवर्सिटी के हिंदू कॉलेज से।
Yes sir. Yes yes sir.
2017 में आपने ग्रेजुएशन किया, फिर पीजी किया कि नहीं? अभी किया ही नहीं,
नहीं सर। सर वो कुछ प्रॉब्लम आ गई थी इसलिए फिर नहीं कर पाए।
तो एक साल छोड़ के फिर ले लेते एडमिशन।
सर फिर सिविल सर्विस की तैयारी में फिर बिजी हो गया तो फिर उसके बाद मैंने अप्लाई नहीं किया।
सिविल सर्विसेज में आपने हिंदी साहित्य का विषय लिया है, केमिस्ट्री में आपने ग्रेजुएशन किया, वो भी हिंदू कॉलेज से।
यस सर. Yes sir.
हिंदू कॉलेज की केमिस्ट्री लैब्स, वहाँ का एसिड्स, वहाँ के बेस, वहाँ का टाइट्रेशन, कुछ भी आपके अंदर कोई ऐसा आनंद पैदा नहीं कर पाया कि आप उस विषय से जुड़े रह सकें। ऐसा क्यों?
सिविल सर्विस में आने के लिए हिंदी साहित्य लेना मेरा एक व्यवहारिक डिसीजन ज़्यादा था, क्योंकि जब मैंने इसमें
हिंदी साहित्य क्यों लिया तो आप याद करके आए, वो मैं पूछ ही नहीं रहा। केमिस्ट्री क्यों नहीं लिया ये बताइए।
सर केमिस्ट्री में ऐसा नहीं है कि उसमें मुझे आनंद जैसा कोई नहीं आता था, लेकिन उसमें मैं उतना अच्छे से नहीं कर पाता जितना मैं हिंदी साहित्य में कर सकता था, क्योंकि केमिस्ट्री में मतलब उतने मार्क्स नहीं मिलते हैं यूपीएससी में, और मेरा हिंदी मीडियम भी था इसलिए फिर मैंने हिंदी साहित्य।
ये सब आपकी पूर्व धारणाएँ हैं या इस बात का कोई व्यावहारिक, वैज्ञानिक, तार्किक आधार है?
सर क्योंकि ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स साइंस लेते हैं या केमिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट्स लेते हैं, ऐसा देखा गया है कि वो उतने अच्छे बैकग्राउंड से होने के बाद भी उतने नंबर नहीं ला पाते हैं, जबकि कुछ सब्जेक्ट्स यूपीएससी में ज़्यादा अच्छे नंबर दे पाते हैं। ये ऐसा सर पाया गया है।
आप हिंदू कॉलेज से हैं। हिंदू कॉलेज पिछले दिनों लगातार अखबारों में था और बुरी वजह से था।
Yes sir.
आ, मुझे बताइए कि हिंदू कॉलेज की जो छात्रावास की छात्राएं हैं, उनका ये दावा कि हिंदू कॉलेज एक मिसोजिनिस्ट परंपरा का पालन करता है और स्त्री विरोधी है, इस पर आपकी, आप भी हॉस्टल में रहे थे?
Yes sir. सर मैं बाहर था।
फिर भी आपको समस्या तो पता ही है।
यस सर।
बताइए कि इस आरोप में कितना दम है।
सर जहाँ तक परंपरा का सवाल है, वो चौदह फरवरी के दिन हर साल हिंदू कॉलेज के हॉस्टल के स्टूडेंट्स मनाते हैं, और उसमें बाहर बॉयज़ हॉस्टल के, और उसमें बाहर के लड़के और लड़कियां दोनों ही शामिल होते हैं, क्योंकि मैंने अपने तीन साल के दौरान देखा है कि लड़कियां भी उसमें शामिल होती हैं।
हिंदू कॉलेज बॉयज़ हॉस्टल के स्टूडेंट।
लेकिन कुछ हद तक उन जो लड़कियों का जो दावा है वो सही है, क्योंकि इसमें गर्ल्स को ऑब्जेक्टिफाई करके एक किसी एक्ट्रेस की तस्वीर लगा के ऑब्जेक्टिफाई करने की कोशिश की जाती है, और ऐसा किया जाता है कि उसमें लड़कियों को केवल दैहिक आधार पर देखा जाए। लेकिन एक दूसरा नज़रिया ये भी है सर कि उसमें केवल लड़की नहीं मतलब एक मेल एक्टर की भी फ़ोटो लगाई जाती है। तो ये मिसोजिनिस्ट कहना तो ज़्यादा होगा, लेकिन हाँ ये है कि ऑब्जेक्टिफिकेशन ऑफ़ शरीर का ऑब्जेक्टिफिकेशन ज़रूर किया जाता है इसमें।
हिंदी साहित्य आपने विषय लिया है।
यस सर
अगर मैं आपसे पूछूँ कि आपके पाठ्यक्रम का कौन सा रचनाकार सबसे कम हिंदी में है तो स्त्री विरोधी तो होगा ही, सबसे कम स्त्री विरोधी है। तो आपके पाठ्यक्रम के किस रचनाकार को आप सबसे ज़्यादा जेंडर फ्रेंडली रचनाकार मानेंगे?
पूरे हिंदी साहित्य में।
आपके पाठ्यक्रम के खासतौर से पेपर टू में जो आपने रचनाकार पढ़े हैं उनमें से।
अगर भक्ति काल में देखें तो सबसे कम मैं सूरदास को मानूँगा और आधुनिक काल में अज्ञेय जैसे कुछ रचनाकार हैं जो सबसे कम माने जा सकते हैं।
ऐसा क्या, क्योंकि आपने मन्नू भंडारी का नाम नहीं लिया?
अच्छा सर मैं, मैं अच्छा पुरुष मैं पुरुषों का बता रहा था।
अच्छा।
महिलाओं में तो सर पाठ्यक्रम मन्नू यस सर महिलाओं में तो फिर मन्नू भंडारी ही आएँगे।
महिलाओं में एक ही महिला आपके पाठ्यक्रम में है। मुझे बताइए कि आ, कुछ लोगों का मानना है कि हिंदी साहित्य के सवर्णवादी ब्राह्मणवादी और पुरुषवादी जो ट्रेट्स हमें ज़्यादा दिखाई देते हैं अन्य साहित्य की तुलना में उसकी वजह यह है कि हिंदी के अधिकांश रचनाकार उस जगह से आते हैं जिसे हम आज की भाषा में कॉ बेल्ट कहते हैं गोबर बट्टी कहते हैं जो पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार का इलाका है। आपको लगता है कि हिंदी साहित्य में सामंतीयता के अवशेषों का स्रोत यही है या कुछ और बात?
सर मुझे लगता है कि जो हिंदी साहित्य में जहाँ तक जो सवर्णवाद की जो संभावना ज़्यादा है इसके पीछे ज़्यादातर जो सवर्ण वर्ग को कल्चरल कैपिटल का लाभ ज़्यादा मिला हुआ है क्योंकि हिंदी साहित्य में और ज़्यादा विशेषकर समीक्षा के क्षेत्र में ऐसा ज़्यादा होता है क्योंकि इसमें प्रखर बुद्धि की भी आवश्यकता होती है और एक
आप एक बहुत खतरनाक स्टेटमेंट दे गए हैं। आप अभी भी कह गए हैं कि प्रखर बुद्धि सवर्ण लोगों के पास उच्च जाति के लोगों के पास होती है।
नहीं सर मैं ये नहीं कह रहा हूँ मैं ये कह रहा हूँ कि उनको सामाजिक संरचना का ऐसा फ़ायदा मिला है कि एक पिछले कई सालों से ऐसी सामाजिक संरचना चली आई थी कि कुछ ही जाति के लोग ज़्यादा अच्छे से पढ़ पाते थे और ये केवल सामाजिक संरचना की वजह से ऐसा हुआ जिस वजह से उसी क्षेत्र में फिर एक ही जाति के लोग भी आ पाए हैं।
चलिए ठीक है। सर।
बीएससी किया है आपने chemistry में ना?
Yes sir यस सर
हार्मोन और एंजाइम कैसे केमिकली एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं?
सर जो हार्मोन्स हैं पहले तो वो सोर्स में एक दूसरे से अंतर हैं क्योंकि जो हार्मोन्स होते हैं वो अंतःस्रावी ग्रंथियों से निकलते हैं और हार्मोन्स का जो प्रभाव होता है
हम्म। नहीं प्रभाव और सोर्स नहीं। केमिकल कंपोजिशन क्या अलग होता है दोनों का?
नहीं सर केमिकल कंपोजिशन सेम होता है क्योंकि दोनों ही प्रोटीन से बने होते हैं लेकिन सोर्स और रिएक्ट प्रभाव पर वो दोनों अंतर करते हैं।
अच्छा दोनों प्रोटीन होता है। अच्छा प्रोटीन। और प्रोटीन का क्या होता है? केमिकल कंपोजिशन अगर मैं पूछूँ।
सर प्रोटीन्स अमीनो एसिड्स की संरचना से मिलकर बने होते हैं। अमीनो एसिड्स में नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड होते हैं।
चलिए आप आईएएस क्यों बनना चाहते हैं? कोई दो तीन रीजन बताइए।
सर आईएएस की प्रेरणा मुझे
नहीं प्रेरणा नहीं क्यों बनना चाहते हैं बस पॉइंट बताइए। क्या करना चाहते हैं आईएएस बन के?
सर आईएएस में पहला पॉइंट मेरा ये है कि इसमें जो डिसीज़न मेकिंग के अवसर मिलते हैं उसे एक समाज के बड़े तबके को असर डाला जा सकता है इसकी वजह से।
हम्म। ठीक है ठीक है ठीक।
दूसरा सर कोई भी व्यक्ति चाहेगा कि वो ऐसी जॉब पाए जो जिसमें फाइनेंशियल सस्टेनेबिलिटी अधिक हो तो आईएएस से अच्छी फाइनेंशियल सस्टेनेबिलिटी और कहीं नहीं हो सकती है।
ओके ठीक है।
और सर इसके अलावा इसमें आने का सामाजिक सम्मान भी मैं चाहता हूँ।
सामाजिक सम्मान ठीक। आप बहुत बड़े तबके को सर्व करना चाहते हैं ठीक है?
Yes sir
और सम्मान भी पाना चाहते हैं। आप मैं देख रहा हूँ स्कूल टाइम में आप प्रेसिडेंट रहे हैं स्कूल पार्लियामेंट के और बहुत मतलब लीडरशिप क्वालिटी आपके अंदर है।
yes sir yes sir
आप स्टूडेंट पॉलिटिक्स में क्यों नहीं जाते?
सर स्टूडेंट पॉलिटिक्स में कॉलेज में उतना ज़्यादा एक्सपोजर जहाँ से मैं आता हूँ फिर उसके बाद कॉलेज में आया तो उतना एक्सपोजर नहीं था एकदम से कॉलेज में तो संभावना कम थी मतलब मेरे स्टूडेंट पॉलिटिक्स में जाने की।
हम्म। हम्म।
लेकिन मैं स्टूडेंट पॉलिटिक्स में एक्टिव रहा हूँ।
मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि स्टूडेंट पॉलिटिक्स में जाके आप कहीं बड़े व्यापक स्तर पे मतलब आईएएस की तुलना में भी बहुत बड़े व्यापक स्तर पे काम कर सकते हैं लोगों के लिए।
सर मुझे लगता है कि मेरा जो रुझान है मैं इस दिशा में ज़्यादा अच्छे से कर पाऊँगा। हालाँकि स्टूडेंट पॉलि ये सर स्टूडेंट पॉलिटिक्स में भी ज़्यादा अच्छे से किया जा सकता है लेकिन चूँकि मैं अपनी पारिवारिक जिम्मेदारियों को भी पूरी तरह से अच्छे से फुलफिल करना चाहता हूँ और मुझे लगता है कि सिविल सर्विस में मैं दोनों काम अच्छे तरह से कर सकता हूँ।
रुझान के ही आधार पे तो बोल रहा हूँ हम्म।
एक तो मैं समाज के लिए भी योगदान दे सकता हूँ और अपनी पारिवारिक जिम्मेदार जिम्मेदारियाँ भी अच्छे से कर सकता हूँ।
चलिए आप मध्य प्रदेश से आते हैं ठीक है।
Yes sir
अगर आपको जिम्मा दे दिया जाए कि मध्य प्रदेश के टूरिज़्म को आप बढ़ाइए कुछ ऐसी चीज़ों को कुछ ऐसे कल्चरल साइट्स को चिन्हित कीजिए और ऐसा उसको प्रमोट करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट आकर्षित हों। तो कुछ साइट्स को बताइए आप किसको चिन्हित करना चाहेंगे?
सर मध्य प्रदेश टूरिज़्म की दृष्टि से काफ़ी पोटेंशियल वाला राज्य हो सकता है।
हम्म
इसमें जैसे सबसे पहले ओरछा है पचमढ़ी एक हिल स्टेशन के रूप में विकसित किया जा सकता है और
हम्म हम्म। नेचुरल साइट्स को छोड़ दिए कुछ कल्चरल साइट्स बताए।
कल्चरल साइट्स में सर मांडू है इंदौर के पास उज्जैन है और जहाँ महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग है।
हम्म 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 हम्म
और इसके अलावा सर जैसे मेरे ही ज़िले में एक कुंडलपुर है प्रसिद्ध वो जैन तीर्थ है और इस इस ओरछा हो ही गया।
हम्म
और सर नर्मदा जहाँ से निकलती हैं तो वो अमरकंटक की जो पहाड़ियाँ हैं इन सब ये सारी कल्चरल साइट्स।
हम्म आप भी सांप्रदायिक रुख अपना रहे हैं मतलब किसी एक विशेष धर्म और संप्रदाय से संबंधित साइट्स का चुनाव कर रहे हैं और संप्रदायों का रिप्रेजेंटेशन नहीं रखा आपने उनका विकास करने में।
सर मैंने जैन तीर्थ को देखा रखा है कुंडलपुर जो बताया था और जो अन्य सेक्ट्स या धर्म है उसकी मुझे जानकारी थोड़ी कम है इसलिए मैंने बताया नहीं।
अच्छा कुंडलपुर। इस कमी का कारण?
सर मध्य प्रदेश में जहाँ तक है कि ये जो मैंने साइट्स बताई ये ज़्यादा पॉपुलर साइट्स हैं जहाँ पे ज़्यादा टूरिज़्म जाते हैं तो अगर इनको विकसित किया जाएगा तो अधिक विकास हो
ठीक है।
संदीप, क्रिकेट खेलते हो आप?
यस यस सर
अच्छा ये बताओ, अगर मैं ये कहूँ कि इंडियन प्रीमियर लीग ने भारतीय क्रिकेट के सारे सौंदर्य को समाप्त कर दिया।
तो एक साहित्य सुधी पाठक और आप लेखक भी हो, आप मेरे इस अभिमत से कितना सहमत होंगे?
यस सर मैं पूरी तरह से सहमत नहीं होऊँगा क्योंकि I P के कुछ सकारात्मक और भी परिणाम है और नकारात्मक भी।
नहीं, वो तो ठीक है, वो तो ये गणितीय उत्तर आपका है।
यस सर
मुझे पहले ये बताइए, उसने सौंदर्य को समाप्त किया है या नहीं किया है?
सर सौंदर्य को तो समाप्त मैं नहीं कहूँगा कि किया है क्योंकि आज भी जो पहले पुराने जो प्रारूप है वो चल रहे हैं लगातार।
एक खेल अपनी सदियों की विरासत को सिर्फ़ इसलिए बदल देता है कि ज़्यादा छक्के पड़ेंगे तो बॉलिंग के फेवर में नियम न बना के बैटिंग के फेवर में नियम बना दिए जाएँ और आप इसे सौंदर्य का नष्ट होना नहीं मानते।
यस सर सर पर आईपीएल के अलावा और जो प्रारूप है वो लगातार चल रहे हैं जैसे टेस्ट क्रिकेट जिसको माना जाता है कि ये क्लासिक क्रिकेट है वो उसके यस सर
आप बताइए अच्छा ये बताइए, टेस्ट और इनका अनुपात इनका अनुपात कितना रह गया है? कितने साल में टेस्ट मैच होते हैं और कितने जो है आईपीएल के मैच होते हैं? आईपीएल के एक सीज़न में जो टोटल नंबर ऑफ़ मैचेस है वो तीन साल चार साल में खेले जाने वाले टेस्टों के अगर रख दिया जाए तब भी बराबर नहीं है।
आपका कहना सही है सर पर मुझे जो लगता है कि
तो आप ये मानने में क्या चला रहा है कि वास्तव में अब वो चीज़ नहीं रही है, व्यवसायीकरण ने उसको प्रभावित किया है, बिल्कुल नहीं किया, आप ये मान रहे हैं।
नहीं व्यवसायीकरण ने ही प्रभावित किया और आईपीएल के चलने का खेल जो कारण है वो आर्थिक पक्ष ही है।
अच्छा मैं ये कहूँ कि अगर मैं संदीप को चार ऐसे कारणों की वजह से पहचानना चाहूँ जो मेरे हृदय में संदीप की एक प्रखर आधुनिक व्यक्ति के रूप में छवि को स्थापित कर दें, तो वो चार कारण कौन से होंगे?
सर पहला तो है कि जो प्रोग्रेसिव प्रोग्रेसिव सोच जिसमें आज माना जाता है कि पितृसत्ता
आप मुझे एक दो तीन चार बता दीजिए, एलोबरेट मत करिए। एक पॉइंट जिसकी वजह से संदीप
सर मैं फेमिनि फेमिनिज्म का सपोर्ट करूँगा।
स्त्रीवाद के समर्थक होंगे,
सर सर मैं कास्ट जो जातिवाद है उसका भी विरोध करूँगा।
ठीक है।
और इसके अलावा मैं आधुनिक सोच के साथ परंपरा में जो परंपरा और आधुनिकता में जो जहाँ पे समन्वय हो सकता है मैं उसको पालन करने की कोशिश करूँगा।
चौथा,
और मैं याद नहीं यस सर।
अच्छा अगर अब मैं उसको उल्टा कर दूँ, अगर मैं संदीप को एक प्रतिक्रियावादी युवा के तौर पे अगर मैं उसमें कुछ ढूंढूं तो मुझे क्या मिलेगा संदीप में? एक प्रतिक्रियावादी संदीप कैसा होगा?
सर प्रतिक्रियावादी जहाँ तक मुझे जो गुस्सा आता है मतलब जिसमें मैं प्रति मैं प्रतिक्रिया मैं इस चीज़ में कर, करूँगा सर कि यदि जैसे मेरे सामने जब कोई गरीब व्यक्ति या गरीब व्यक्ति को परेशान करने की कोशिश करता है तब मैं उस चीज़ में
नहीं, गुस्सा तो एक स्वाभाविक हो प्रतिक्रियावाद, तो ये तो अच्छी बात है, ये तो पहले वाले खाने में होना चाहिए। संदीप का जो नकारात्मक सेड है सामाजिक पहलुओं के संदर्भ में, वो कौन सा है?
यस सर।
कुछ तो होगा।
सर मैं
या बिल्कुल आप एकदम से बढ़िया पॉजिटिव साइड ही दिखा रहा रहे हैं,
नहीं सर हो पर मैं अभी रिकॉल नहीं कर पाऊँ।
तो कुछ भी नहीं है आपके अंदर नकारात्मक।
सर ऐसे सामाजिक पहलू में मैं लगता हूँ मुझे लगता है कि मैं ऐसे अपने आप को इस काबिल बना पाया हूँ कि मैं कोई यस सर
आप किसी से प्रेम करते हैं? अगर सपोज़ करिए आप अधिकारी हो जाते हैं, ठीक है, और अधिकारी होने के बाद में आपके माता पिता अपने पूरे जीवन की कि उन्होंने कितना संघर्ष किया है आपको पढ़ाई लिखाई कराने में, उसकी दुहाई देते हुए, हैं, आपसे शपथ लेने का प्रयास करते हैं या आप पर दबाव डालते हैं कि आप उस महिला से शादी ना करें, उस युवती से शादी ना करें, बल्कि उनकी चुनी हुई, उनकी इच्छित कन्या से विवाह करें, उस स्थिति में आप क्या करेंगे?
यस सर सर मैं कोशिश करूँगा कि उनको पूरी तरह से मना पाऊँ।
नहीं, वो तो नहीं मान रहे, वो नहीं मान रहे, वो वो ये इस चीज़ पे उतारू है कि नहीं, हम तो नहीं मानेंगे, हम तो शादी वहाँ होगी जहाँ हम चाह रहे हैं।
सर चूँकि वो ऐसा मुझे लगता है इसलिए करना चाहेंगे क्योंकि उनकी
तो आप कैसे हैंडल करेंगे इस चीज़ को?
उनकी जो लव मैरिज के प्रति पूर्वाग्रह होगा कि अगर लव मैरिज होगा तो जो उनकी आ, आने वाली दहेज को तो मैं उनको मन, मना लूँगा कि सर ऐसा लेना सही नहीं है।
दहेज चाहिए उन्हें इसलिए, और न माने तो?
सर मुझे लगता है कि मान जाएँगे क्योंकि मैं मना लूँगा उनको।
संदीप, हिंदी साहित्य है आपका और आप आईएएस बनना चाहते हैं।
Yes sir yes sir
माता पिता एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व हैं, income उनका आपने लिखा है, जो भी लिखा है।
yes sir
ये बताइए कि एग्रीकल्चरल इनकम कैसे आपने कैलकुलेट किया ये?
सर ये ऐसे कैलकुलेट अनुमान के आधार पर लिखा गया है कि अगर जो पूरा कॉस्ट लगा देते हैं मतलब पिताजी और घर में, उसके बाद जो इनकम होती है, उसके बाद जो बचता है मैंने उसके आधार पर लिखा है।
किस अनुमान के आधार पे?
जैसे हम लोगों की साढ़े तीन हेक्टेयर ज़मीन है, उसमें लगभग प्रति ईयर जो चार से साढ़े चार लाख रुपए की उपज हो जाती है। लेकिन इसमें अगर इनपुट भी इनपुट कॉस्ट को अगर ऐड कर दिया जाए, उसके बाद जो मुझे अनुमान होता है कि वो सिक्सटी टू सेवेंटी थाउज़ेंड हो।
उस इनपुट में क्या क्या जोड़ते हैं आप?
पूरा जो एग्रीकल्चरल कॉस्ट होता है, जैसे कि बीज और साथ में मशीन मशीन से चूँकि होता है तो पूरा हार्वेस्टर और जुताई उताई सब मिला के, और उसके अलावा जो और फर्टिलाइजर्स ऐड करते हैं उनको निकालने के बाद।
ज़मीन की कोई कीमत नहीं होती?
सर ज़मीन की कीमत होती है और लेकिन नहीं, इसमें नहीं जोड़ा है, मतलब उसको जोड़ना चाहिए, लेकिन मैंने जो इसमें कैलकुलेट किया है उसको नहीं।
वो जोड़ते हैं आप इनपुट में? खैर, चलिए ठीक है। आप आईएएस बनना चाहते हैं, आप सर्विस देना चाहते हैं सोसाइटी को। सपोज़ करिए आपके काम से प्रभावित होकर या आप आईएएस बने, किसी वजह से सरकार आपको डायरेक्ट मंत्री बनाना चाहती है। राज्य की सरकार है और कहती है कि छोड़ो ये सब में क्या रखा है, आओ मंत्री बनाते हैं।
यस सर
तो आप क्या चुनिएगा, एक आईएएस की कुर्सी या मंत्री का पद?
सॉरी, मैं मंत्री का चूज़ नहीं करूँ।
मंत्री चूज़ नहीं करेंगे आप।
नहीं, क्योंकि मैं आईएएस में ही रहना चाहिए।
मंत्री के अंडर में काम करेंगे लेकिन मंत्री पद स्वीकार नहीं करेंगे आप।
नहीं सर, क्योंकि मुझे लगता है कि मैं इसमें ज़्यादा अच्छे से कर पाऊँगा आईएएस के में, क्योंकि ज़मीन से जुड़ा होता है और उसके बाद इसमें जो ऊपर पॉलिसी मेकिंग में भी मिलता।
मंत्री ज़्यादा ज़मीन से जुड़ा होता है क्योंकि हर पाँच साल में आके उसको अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी होती है जनता से।
पर सर मंत्री तो एक अस्थायी पद है, उसके बाद मैं रहूँ या ना रहूँ उसका कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन आईएएस में मुझे लंबे समय तक कार्य करने का मौका मिलेगा।
अच्छा स्थायित्व तो चाहिए आपको जीवन में।
Yes sir.
Madhya Pradesh में बढ़ते हुए सूखे का क्या कारण है?
रेनफॉल के अलावा।
लगातार जो परंपरागत कृषि की जाती है उसमें बोरवेल्स का ज़्यादा उपयोग होता है एमपी में। और दूसरा है सर वाटर मैनेजमेंट सही से ना करना, जिस जैसे शहरों में और आजकल गाँव में भी वाटर वेस्ट ज़्यादा होता है इसकी वजह से।
तो उसको बचाने के आपके पास क्या प्रासंगिक उपाय हैं या ठोस उपाय है?
सर कृषि में जो सिंचाई का जैसे हम कुछ जैसे ड्रिप इरिगेशन या स्प्रिंकलर प्रणाली का उपयोग कर सकते हैं।
आपको लगता है कि हमारे किसान इतने सक्षम हैं कि ड्रिप इरिगेशन का प्रयोग कर सकते हैं? ड्रिप इरिगेशन की कॉस्ट आपको पता है?
पर सर अगर हम सब्सिडी के द्वारा उनको प्रोवाइड करवाएँ और तो और उनको इसके लाभ भी बताएँ कि इसमें क्या लाभ है, क्योंकि इससे उनकी इनपुट कॉस्ट भी कम हो जाएगी, तो मुझे लगता है कि उनको इसमें प्रोत्साहित किया जा सकता है।
तो सरकार सब अच्छा और?
और सर वाटर मैनेजमेंट के लिए जैसे गाँव में तालाबों का निर्माण करवाया जा सकता है ताकि जो बोरवेल से सिंचाई की जाती है उसका उपयोग कम हो सके।
एक सूखा कब घोषित किया जाता है? सूखा क्या होता है और कब घोषित किया जाता है?
सर जब किसी क्षेत्र में पचहत्तर सेंटीमीटर से कम बारिश हो तो उस वहाँ पे उस सूखे की स्थिति मानी जाती है।
क्या बात कर रहे हो? ऐसा है?
जहाँ तो मुझे लगता है मैंने यही पढ़ा।
पचहत्तर सेंटीमीटर से कम वर्षा हो उसे सूखा का क्षेत्र माना जाता है।
यस सर, जहाँ तक मुझे लगता है मैंने यही पढ़ा।
कहीं शुष्क कृषि की बात तो नहीं कर रहे हैं।
नहीं, सूखा की स्थिति।
भारत की औसत वर्षा कितनी है?
सर, भारत में औसत वर्षा नब्बे से सौ सेंटीमीटर।
नब्बे सेंटीमीटर औसत वर्षा है और पचहत्तर सेंटीमीटर वर्षा हो जाए तो सूखा हो जाता है।
यस सर। उससे कम सर, पचहत्तर सेंटीमीटर से कम।
चौहत्तर सेंटीमीटर वो सूखा हो जाता है।
यस सर.
इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा, मुझे लगता है कि कहीं आप गड़बड़ कर रहे हैं। अंतिम प्रश्न बता दीजिए, चक्रवात की परिभाषा एकदम ठोस बता दीजिए।
सर चक्रवात एक निम्न दाब का क्षेत्र है जिसके चारों ओर उच्च वायुदाब की पवनें चलती हैं और सर अभी याद नहीं कर पा रहा।
ठीक है।
जी संदीप, अभी भारत सरकार ने हाल ही में स्वच्छ भारत मिशन 2.0 लॉन्च किया है, जबकि 1.0 ऑलरेडी प्रक्रिया में था।
Yes sir.
हमने भारत में गाँवों को या शहरों को ओडीएफ फ्री I से डिक्लेयर किया।
Yes yes sir.
ये 2.0 लॉन्च करने की क्या ज़रूरत थी?
सर इस वन पॉइंट ओ का ही विस्तार टू पॉइंट ओ कहा जा सकता है।
किन खास बातों पे हमने ध्यान दिया?
इसमें सर जैसे जो शौचालय के क्षेत्र में ओडीएफ से एक कदम आगे बढ़ के ओडीएफ प्लस और ओडीएफ प्लस प्लस के क्षेत्र में जाना। दूसरा सर प्लास्टिक का प्रयोग कम करके स्वच्छता को और ज़्यादा आगे बढ़ाया बढ़ाया जाना।
प्लास्टिक और पॉलीथीन में कोई फ़र्क है?
केमिकली ये है कि प्लास्टिक पॉलीथीन को ही प्लास्टिक कहा जाता है। पॉलीथीन में जो पॉल पॉलीमर होता है क्लोरोएथिलीन, उससे जो पॉलीमर बनता है उसको हम पॉलीथीन बोलते हैं और वो सब एक प्लास्टिक के ग्रुप में आते हैं, उसी के अंतर्गत आते हैं।
आपने अभी कहा कि ओडीएफ शौच मुक्त Something.
यस सर. Yes sir.
अभी मध्य प्रदेश में एक घटना प्रकाश में आई थी जहाँ पे दो वल्नरेबल सेक्शन सोसाइटी के बच्चों को मार दिया गया।
Yes
किस तरह से आप देखते हैं कि अभी भी अभी आपने सामाजिक न्याय के बारे में बात की, अपने अपने सकारात्मक पहलू में या फिर व्यक्तित्व के लिए अपने दो जो सर को बताए, जो पॉइंट्स गिनाए, और उसमें से एक ये भी था कि आप कास्ट का विरोध करेंगे।
Yes sir.
तो आप ही के गृह राज्य में इस तरीके की घटनाएँ होती हैं, उसे रोकने के लिए किस तरीके के कदम उठाए गए हैं या फिर उठाए जाने चाहिए?
सर इस तरह की जो जातिवाद आधारित घटनाएँ होती हैं इसमें पहला होता है कि लोगों के मन में एक हज़ारों साल से पूर्वाग्रह बना हुआ है। हमें उसको एड्रेस करने के लिए लॉन्ग टर्म में तो हमें लोगों को एजुकेशन और अवेयरनेस प्रोवाइड करना होगा। और सर एक एडमिनिस्ट्रेटर के रूप में मुझे सुरक्षा व्यवस्था बढ़ाने पर ध्यान देना चाहिए, ताकि अगर इस तरह की कोई घटनाएँ होती हैं तो उनको होने से पहले रोका जाए और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर किया जाए कि इस प्रकार की घटनाओं के बारे में वो ज़्यादा प्रोत्साहित ना हो। जो फेक न्यूज़ की वजह से भी ऐसा होता है तो फेक न्यूज़ को एड्रेस करने के लिए एक तो सोशल मीडिया रेगुलेटरी पर ध्यान देना चाहिए साथ ही इस प्रकार की जो फेक न्यूज़ की घटनाएँ हैं उनको कम करके किया जा सकता है इस प्रकार की।
आपने अभी फेक न्यूज़ के बारे में बात की तो डीप फेक क्या है?
सर इसके बारे में जानकारी नहीं है।
ठीक है, भीमा कोरेगांव जो घटना है रही इतिहास में, क्या मुद्दा है?
यस सर। सर उसमें ऐसा माना जाता है कि मराठों के जो वृद्ध दलित समुदाय के लोग थे उन्होंने उस उधर विजय प्राप्त की थी।
विजय तो प्राप्त की थी, क्या था इशू, क्या था मराठों में या क्या पेशवा या किसके किसके मध्य?
सर मराठों के और अंग्रेज़ सरकार की तरफ से दलित समुदाय लड़ रहे थे, तो मराठों और अंग्रेज़ का जो युद्ध था उसमें दलितों के एक नायक थे तो वो जीत गए थे।
हम्म।
तो इस वो हर वर्ष उसकी उसी के उपलक्ष्य में इसको मनाते हैं।
अभी हमने हाल ही में देखा कि केंद्रीय सतर्कता आयोग में एक नियुक्ति होती है, केंद्रीय सतर्कता आयोग की जो भी नियुक्ति होती है उसके क्रिटिसिज्म में ये कहा जाता है कि देश बनाना रिपब्लिक की तरफ उन्मुख हो रहा है।
Yes sir. Yes sir.
ये बनाना रिपब्लिक क्या है?
सर इसके बारे में जानकारी नहीं है।
लिपस्टिक इफेक्ट क्या है?
सॉरी सर, लिपस्टिक
रसायन के विद्यार्थी हैं आप, हालांकि ये सवाल इकोनॉमिक्स का है।
नहीं
लिपस्टिक का कंपोजिशन, कुछ केमिकल फार्मूला या केमिकल कंपाउंड्स, कोई जानकारी नहीं है।
सॉरी सर, इसके बारे में जानकारी नहीं।
हिंदी के विद्यार्थी हैं। एक अंतिम आपसे सवाल, कबीर के बारे में आपने पढ़ा,
यस सर.
कबीर का एक दोहा है जो मुझे समझ में नहीं आ रहा है, आप प्रयास करके मुझे समझाने की चेष्टा करें।
Yes sir.
Kabir मन निर्मल भया जैसे गंगा नीर, पाछे पाछे हरि फिरे कहत कबीर कबीर।
सर इसमें कबीर कहते हैं कि यदि आपका मन जैसे गंगा गंगा का जल है उसके तरह साफ है तो आपके पीछे भग, स्वयं भगवान आ जाएंगे।
आप विश्वास करते हैं?
सर उस तरह से तो नहीं, लेकिन कबीर ने जो इसमें कहना चाहा है कि आप हमेशा मन स्वच्छ रख, मन साफ रखिए और दूसरों के बारे में बैर भाव मत रखिए तो आपको भगवान मिलेंगे। तो इसका मतलब है कि आप एक पॉजिटिव और सकारात्मक व्यक्ति बनेंगे तो आपको हमेशा लाभ ही होगा और समाज का भी कल्याण होगा।
ठीक है संदीप।
संदीप।
यस
संदीप, ये बताइए कि यदि आज घोषणा ये की जाए कि भारत औपचारिक रूप से मंदी की गिरफ्त में है तो इसके पीछे बैंकिंग सेक्टर का योगदान कितना होगा?
यस सर बैंकिंग सेक्टर का योगदान हम मान सकते हैं क्योंकि जब से बैंकिंग में एक तो एनपीए का क्राइसिस आया था और उसके अलावा अभी हाल ही में एनबीएफसी संकट देखा गया, जैसे कि I L and F S का और पीएमसी बैंक जैसे घोटाले। तो उसकी वजह से बैंक जब बैंकों में तरलता की कमी आई तो बैंकों ने लोन देने में कमी कर दी और उस वजह से जो नए उद्योग या नया निवेश नहीं हो पाया इकोनॉमी में। तो इसकी वजह से हम कह सकते हैं कि मंदी की संभावना, बैंकों का योगदान है मंदी की संभावना में।
कविता लिखते हैं आप।
यस सर
मुझे ऐसे तीन प्रतीक बताइए जो आपके हिसाब से आपने मौलिक प्रतीकों का उपयोग किया है अपनी कविताओं में। कविता नहीं सुनानी है, पंक्तियाँ नहीं सुनानी है, केवल तीन प्रतीक या रूपक जो आप चाहें वो बताने कि सर देखिए मैंने इस एक किसी कविता में इस रूपक का इस्तेमाल किया था, इस प्रतीक का इस्तेमाल किया था, जो मौलिक हो।
yes sir सर मैंने अभी जैसे एक कविता लिखी थी जिसमें कुछ अंतरात्मा के बारे में था, तो उसमें दो व्यक्तियों के माध्यम से उनको दिखाया, दिखाने की कोशिश की थी कि एक अंतरात्मा और एक उसका बाहरी रूप। तो उसमें दो लोगों के पात्र।
मतलब आपने अंतरात्मा का मानवीकरण किया।
यस सर और एक मैंने एक और कविता लिखी थी तो उसमें मैंने जो प्रकृति के जो जैसे नदियों का बाढ़ या तूफान, इसके माध्यम से मैंने जो व्यक्ति के अंदर में कोलाहल होता है उसको दर्शाने की कोशिश की थी।
चलिए हो गया। और चलिए ठीक है, आपने मौसम को मनुष्य के अंदर अंतर जगत की उद्वेलन से दिखाया।
यस सर सर और अभी तो ये दो ही याद आ रहे हैं।
और ठीक है संदीप, मुझे आपसे बात करके अच्छा लगा, आप जा सकते हैं।
Thank you sir.
Sit down Sandeep. So Sandeep बताइए आपके हिसाब से साक्षात्कार किस दिशा में जा रहा है और कहाँ आपको लग रहा है कि सर अभी यहाँ थोड़ा सा गड़बड़ चल रही है?
सर एक तो मुझे लगा केमिस्ट्री में थोड़ा कम हो गया और कुछ करंट के इशू जैसे सर ने पूछे उधर मुझे लग रहा था। और सर मुझे लगा कि शायद मैं कुछ जगहों पे अटक गया बोलने में।
ओके,
ये
एक आध जगह पर ऐसा लग रहा था। देखिए संदीप, आ, आप एक शानदार कैंडिडेट हैं। हम बोर्ड मेंबर्स का जो डिस्कशन आपके इंटरव्यू के बाद हुआ है उसमें कुछ चीज़ें बहुत क्लियरली पकड़ में आती हैं। आपको शायद ये एहसास होगा ही कि आपकी उम्र केवल 22-23 साल है, ठीक है ना?
Yes sir.
और 22-23 साल 97 बॉर्न कैंडिडेट का मतलब है कि आप इफ़ेक्टिवली अगर जो सैंपल मेरे पास अब तक आया है लगभग 400 कैंडिडेट्स का, उसके आधार पर अगर मैं आपको कह सकूँ तो आप निश्चित तौर पे हिंदी के सबसे यंग कैंडिडेट होने जा रहे हैं, ठीक है?
Sir.
If not the youngest then at least in the the youngest few, right?
Yes sir.
जिसका मतलब ये हुआ कि बोर्ड मेंबर्स आपसे मिलकर खुश होंगे, ठीक है ना?
Yes sir.
बोर्ड मेंबर्स आपके प्रति एक तरह का अनुराग भी महसूस करेंगे और वो स्वाभाविक है। आप एकदम यंग कैंडिडेट हैं, यंग ही दिखाई देते हैं, आपका बैकग्राउंड अच्छा है पढ़ाई लिखाई का, आप जेन्युइनली लगता है कि मध्य प्रदेश के एक इलाके से आकर दिल्ली विश्वविद्यालय जैसी जगह से पढ़कर जो दोनों जगह के एनरिचिंग अनुभव है वो आपके अंदर रिफ्लेक्ट होते हैं, which is good. Also that you appears to be aware of your mistakes in a sense and also your strength, ठीक है, दोनों ही आपके लिए सकारात्मक चीजें हैं।
Yes sir.
तो कुल मिलाकर सारी चीजें बाय एंड लार्ज अच्छी जा रही हैं।
Yes sir.
इसका मतलब ये नहीं है कि कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम नहीं है, इसका मतलब ये भी नहीं है कि सारी नॉलेज के लेवल पर सारी चीज़ें ठीक हो गई, लेकिन ये भी सच है कि नॉलेज टेस्ट हो चुकी है, ठीक है ना, उसके बारे में ज़्यादा चिंतित मत होइए।
Yes.
बट येस, जितना समय है उसका इस्तेमाल अपने बैकग्राउंड सब्जेक्ट को थोड़ा सा अच्छा करने के लिए कीजिए, अपने ऑप्शनल को थोड़ा सा बेहतर देखने के लिए कीजिए, और जो जनरल स्टडीज से जुड़े हुए सब्जेक्ट हैं स्पेशली ज्योग्राफी और इकॉनमी जैसी चीज़ें, उनको थोड़ा सा और बेहतर देख लेंगे।
Okay sir.
Coming specific to the communication thing, आपका बैठने का तरीका ठीक है, आपका वॉइस लेवल ठीक है, लेकिन जब आप स्ट्रेस महसूस करते हैं तो आपका वॉइस लेवल डिप करता है, ठीक है, आप समझ पा रहे हैं?
Yes sir. Yes sir.
ये लॉग अगर ग्राफ के सेंस में देखें तो नीचे की तरफ जाता है, जो कि ऑब्वियस है, लेकिन आई स्टिल एडवाइस कि उसको एक लिमिट से नीचे मत आने दीजिए।
Yes sir. Come. Yes sir.
इट्स लाइक क्रिकेट खेलते में होता है ना, बॉल से बीट हो गए तो इसका मतलब ये नहीं कि अगली बॉल पर आप बीट बीटन खेलेंगे, नए सिरे से गार्ड लेंगे और नए सिरे से खेलेंगे, वो आप बेहतर कर सकते हैं, ठीक है।
Yes sir. Yes sir.
इसका मतलब अगर किसी प्रश्न का उत्तर किसी वजह से नहीं आया है, बात खत्म, कोई बात नहीं, अगली बॉल को अच्छे से खेलिए, ठीक है। कम्युनिकेशन को एक लेवल से नीचे डिप मत करने दीजिए, आवाज को खासतौर से नीचे मत आने दीजिए, ठीक है, इसे आप देखेंगे। दूसरा, आप एक 22-23 साल के युवक हैं, तो जो ऊर्जा और स्फूर्ति दिखाई देनी चाहिए अभी फिलहाल उससे थोड़ी सी कम दिखाई दे रही है, ठीक है। एनर्जेटिक रखिए, स्माइल कीजिए।
Okay sir.
आप किसी कॉन्शियस वजह से अपनी स्माइल को रोक रहे हैं, ठीक है, डोंट डू दैट.
Yes sir.
मैं ये नहीं कह रहा कि एकदम इनफॉर्मल हो जाइए, इनफॉर्मल नहीं होना है, लेकिन smile at the right places would help, ठीक है ना।
Yes sir.
सही जगह पर अगर स्माइल करेंगे तो उससे अच्छा ही होगा। एक आध जगह पर प्रेशर दिखाई देता है, राजनीतिक हथकंडे बहुत अच्छा शब्द नहीं था, लेकिन ठीक है, कोई चल जाएगा, वहाँ पे बोर्ड मेंबर्स उतना बुरा नहीं मानेंगे, ठीक है ना।
Yes sir. Okay sir.
जनरली अच्छा है। मैं हम लोग मध्य प्रदेश बहुत अच्छी से टेस्ट नहीं कर पाए हैं, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपने मध्य प्रदेश अच्छे से तैयार किया, होम डिस्ट्रिक्ट भी और होम स्टेट भी, ठीक है, उसे आप देख लेंगे।
Yes.
बाकी you are doing everything right, खुलकर खेलिए, मेरी तरफ से सिर्फ इतना कहना है, ठीक है, हैप्पीली प्ले कीजिए।
Okay sir.
एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, दो मिनट लूँगा मैं आपके।
एक तो जब ये प्रश्न देने की ये प्रश्न पूछा जाएगा केमिस्ट्री और हिस्ट्री क्यों है मतलब आपने ली है पूछना ही पूछना है और केमिस्ट्री हिस्ट्री में है ना तो वो एक फोनेटिकली हाँ नहीं तो उसका उत्तर ये है ये भूल के मत कहिए कि ज़्यादा नंबर मिलते हैं कहिए कि सर मैं मैं अपने सीनियर से थोड़ा सा सर मैं बहुत ज़्यादा मेरे जो भी मेरे संपर्क में थे मैं मैंने इतिहास लिया है इससे ये आशा बिल्कुल नहीं है कि इतिहास में केमिस्ट्री को प्यार नहीं करता।
Yes sir लगभग हर interview okay sir yes sir
लेकिन सर ये बात सही है कि मैंने व्यवहारिक दृष्टिकोण से और मेरे कुछ जो अपने सीनियर्स थे जिनसे मैं अप्रोच कर पाया उन्होंने मुझे ये सलाह दी कि हिस्ट्री आपके लिए तुलनात्मक रूप से बेहतर होगा।
yes sir
चीज़ें चीज़ें वही होती हैं बस
जनरल स्टडीज़ में हेल्प करता है।
yes sir
केवल ना।
हिंदी
हिस्ट्री
हिंदी लिटरेचर।
Hindi
हाँ सॉरी
हम्म।
sir Hindi.
हिंदी। और हिंदी ना वो तो चूँकि सर मैं चूँकि भाषिक तौर पे भी सर मैं मध्य प्रदेश से आता हूँ चीज़ें वही है अच्छे शब्दों में पेश कर दी।
Yes sir
ये मत कहिए कि ये सब्जेक्ट ज़्यादा नंबर लाता है या कोई वो थोड़ा सा ना वैसा हो जाता है
okay sir
अपने सब्जेक्ट को लेकर वैसे भी लगाव महसूस करिए।
आक्षेपकारी हो जाता है। हाँ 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 बस ये चीज़ हो जाती
yes
केमिस्ट्री के साथ भी लगाव
है।
yes sir
दिख।
हाँ और जो जो मैं आपको बता रहा हूँ कि आप बहुत चांसेस हैं आपके सिलेक्ट होने के। आप खुद कुछ उल्टा सीधा कर जाएँ अलग बात है।
yes sir
आप बस अपने जैसे हो वैसे रहो है ना?
yes sir
मतलब बिल्कुल सहज तौर पे जाओ जो सर ने बताया थोड़ा सा ऊर्जा करो और आप बहुत अच्छे उम्मीदवार हो। You are very promising.
yes sir thank you thank you.
All the best.